नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है दो मार्च गुरुवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान मंत्रिमंडल ने गुरुवार को वाणिज्यिक भवनों में ऊर्जा दक्ष भवनों के निर्माण के लिए राजस्थान ऊर्जा संरक्षण भवन संहिता नियम 2023 को मंजूरी दे दी। इससे भवन निर्माण क्षेत्र में ऊर्जा की खपत कम होगी, कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कमी से पर्यावरण को स्वच्छ बनाने में मदद मिलेगी, ऊर्जा दक्ष उपकरणों के उपयोग को प्रोत्साहित किया जाएगा और ऊर्जा संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाई जाएगी। जीवाश्म ईंधन पर कम निर्भरता और प्राकृतिक संसाधनों के बेहतर उपयोग से देश की आर्थिक प्रगति में योगदान मिलेगा। साथ ही एक जून 2002 से दो से अधिक बच्चों वाली विधवाओं एवं परित्यक्ता महिलाओं को राज्य सरकार द्वारा नियुक्तियाँ देने के लिए विभिन्न सेवा नियम में संशोधन को भी स्वीकृति प्रदान की गई। सीएम अशोक गहलोत ने राजस्थान के विधानसभा चुनाव से पहले नया दाव खेला है। गहलोत ने ओबीसी और एमबीसी वर्ग के नॉन क्रीमीलेयर अभ्यर्थियों को एमबीबीएस की सरकारी सीटों पर ट्यूशन फीस करने का फैसला किया है। गहलोत की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में ये महत्वपूर्ण फैसला किया गया। इसके साथ ही कई समाजों को जमीन आवंटन करने की भी मंजूरी दी गई है। कैबिनेट बैठक में तय हुआ कि राजकीय चिकित्सा महाविद्यालयों, Jhalawar medical college, hospital society तथा राजमेस की ओर से संचालित चिकित्सा महाविद्यालयों के एमबीबीएस पाठ्यक्रमों में एमबीसी और ओबीसी वर्ग के नॉन क्रीमीलेयर अभ्यर्थियों की सरकारी सीटों पर ट्यूशन फीस माफ रहेगी। अभ्यर्थियों को सत्र 2022-23 से छूट का लाभ मिल सकेगा। राजस्थान सरकार ने बृहस्पतिवार को वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड के गठन की घोषणा की। राज्य के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग ने इस आशय का आदेश जारी किया। आदेश के अनुसार राजस्थान सरकार द्वारा समाज की स्थिति का जायजा लेने, प्रमाणिक सर्वे रिपोर्ट के आधार पर इन वर्गों को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने तथा इनके पिछड़ेपन को दूर करने के लिए सुझाव देने के उद्देश्य से राजस्थान राज्य वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड का गठन किया गया। बोर्ड में नौ गैर सरकारी सदस्य होंगे, जिनमें एक अध्यक्ष, दो उपाध्यक्ष और सात सदस्य शामिल हैं। इनका मनोनयन राज्य सरकार करेगी। इसके अलावा बोर्ड में नौ सरकारी सदस्य भी होंगे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने बोर्ड के गठन पर खुशी जताई। जयपुर में बेशकीमती सरकारी भूमि से जेडीए दस्ते ने अतिक्रमण हटाया। गांधीनगर स्थित ओझाजी का बाग पर कब्जा लिया जा रहा था, जिसे जेडीए दस्ते ने हटाया। खसरा नंबर चार सौ इक्यासी पर लंबे वक्त से लोगों ने कब्जा कर रखा था। सरकारी भूमि पर कब्जा कर वेयर हाउस और रेस्टोरेंट का संचालन हो रहा था। इस दौरान प्रवर्तन शाखा के अवधान में आने पर एक्शन हुआ। मौके पर पक्के निर्माण को जेडीए के दस्ते ने ध्वस्त किया है। संपत्ति के बोर्ड और फेसिंग कर कब्जा लिया जा रहा था। बाड़मेर के एक पिता अपने बेटे के सपने को पूरा करने के लिए क्या क्या नहीं करता है। सीमांत बाड़मेर जिले में एक पिता ने अपने बेटे का सपना पूरा करने के लिए अपनी पुश्तैनी जमीन तक गिरवी रख दी। अब किसान के बेटे ने दक्षिण अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी पर एक सौ इक्यावन फीट का तिरंगा लहराकर देश का नाम रोशन किया है। दक्षिण अफ्रीका के तंजानिया की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो को फतेह कर बाड़मेर जिले के पारलू के कैलाश सिंघल ने इतिहास रच दिया है। कैलाश ने न केवल सबसे ऊंची चोटी फतेह की है, बल्कि वहां पर एक सौ इक्यावन फीट का तिरंगा भी लहराया है।
राजस्थान के बारह जिले से एक हैरान करने वाली खबर सामने आई है। दरअसल यहाँ एक आरोपी 25 फीट की दीवार फांद कर फरार हो गया। ये पूरी वारदात एक सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। अब पूरे जिले की पुलिस उसकी तलाश कर रही है। बारह जिले की कोतवाली पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक जनवेद नाम के आरोपी को कुछ दिन पहले संगीन आरोप में गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने इसके खिलाफ कई सबूत इकट्ठा कर उसे बारह जिले की जेल में बंद किया था। आरोपी शाहबाद इलाके का रहने वाला था। बताया जा रहा है कि बुधवार सुबह और दोपहर में जेल के कैदियों की रूटीन काउंटिंग के दौरान वो मौजूद था। इसके बाद शाम की काउंटिंग के दौरान एक आरोपी कम हो गया था। उदयपुर में गर्मी के मौसम में शहर की प्रमुख पिछोला झील में घटते जलस्तर को देखते हुए अलसीगढ़ बांध से गुरुवार को झील में पानी छोड़ा गया। ये पानी शाम करीब छह बजे बाद पिछोला झील में मिलेगा। जल संसाधन विभाग के अधिकारियों ने बताया कि पिछोला झील में जल स्तर बना रहे और पानी की कमी नहीं हो, इसके उद्देश्य के लिए ये निर्माण किया गया है। जिला प्रशासन के निर्णय के अनुसार पिछोला झील में जल स्तर को बढ़ाने के लिए अलसीगढ़ बांध से पानी दोपहर एक बजे तक छोड़ा गया था। इसके लिए अलसीगढ़ बांध के गेट खोले गए हैं। हारे के सहारे बाबा श्याम के वार्षिक लक्खी मेला अपने शिखर पर पहुंच रहा है। देश की चारों दिशाओं से श्याम भक्त बाबा श्याम के दर्शन करने के लिए खाटू नगरी में पहुंच रहे हैं। रिंगस रोड पर श्याम भक्तों की कतार लगातार बनी हुई है। बाबा श्याम अपने भक्तों को दर्शन देने के लिए अपनी हवेली से एकादशी शुक्रवार को नगर भ्रमण करेंगे। नीले घोड़े पर बनरासा बनकर बाबा श्याम की शाही सवारी, जिसमें बैंड, ढोल, तरासा, चंग के साथ गुलाल उड़ाते हुए भक्त रथ के आगे नाचते गाते आएंगे। गौरतलब है कि बाबा श्याम फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी को ही अपने भक्तों को दर्शन देने के लिए आते हैं। राजस्थान के शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने आज विधानसभा में आश्वस्त किया कि अध्यापक पात्रता परीक्षा का परिणाम आते ही काउंसलिंग के पश्चात प्रत्येक तृतीय श्रेणी शिक्षकों के सभी उनतालीस हजार रिक्त पदों को भर दिया जाएगा। डॉक्टर कल्ला ने प्रश्नकाल में पूरक प्रश्नों के जवाब में कहा कि रीट की परीक्षा संपन्न की जा चुकी है। उन्होंने आश्वासन दिया कि सूरजगढ़ विधानसभा क्षेत्र में रिक्त तृतीय श्रेणी के अध्यापकों के पदों पर शीघ्र ही नियुक्ति कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि तृतीय श्रेणी अध्यापकों के ऑनलाइन स्थानांतरण आवेदन पत्र के संबंध में निदेशक माध्यमिक शिक्षा द्वारा 14 अगस्त 2021 को एक सूचना जारी की गई थी। उन्होंने स्पष्ट किया कि इसके तहत स्थानांतरण के लिए आवेदन लिया जाना मात्र एक प्रक्रिया है और इसमें स्थानांतरण का अधिकार नहीं है। पूरे राजस्थान में एक बार फिर नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। हल्की ठंडी हवाओं के बीच धूल भरी आंधी भी चल रही है। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक नए पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से गुरुवार को भी कई जिलों में बादल छाए रहने के आसार हैं। बीते 24 घंटे में मौसम में बदलाव होने से राज्य के लोगों को थोड़ी राहत मिलेगी, लेकिन इस बार तेज गर्मी पड़ने के पूरे आसार बने हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार मार्च महीने के पहले ही सप्ताह में राजस्थान के bikaner, चूरू, हनुमानगढ़, गंगानगर के साथ आसपास के इलाकों में बादल छाए रहने वाले हैं। इसके साथ ही कई जिलों में बारिश होने के आसार बने हुए हैं। वहीं हवाएं भी चलेंगी।
पर्यटकों को सरकारी म्यूजियम और मॉन्यूमेंट्स देखने के उद्देश्य से अब टिकट लेने के लिए लाइन में लगने की जरूरत नहीं रहेगी। प्रदेश के 19 जिलों के मॉन्यूमेंट्स और म्यूजियम के टिकट एक क्लिक पर ऑनलाइन बुक किए जा सकते हैं। राजस्थान के 19 जिलों में बाड़मेर के किराड़ू के मंदिरों को भी शामिल किया गया है। बाड़मेर के किराड़ू के मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी में बने थे, अब ये भग्नावेश में हैं। bikaner के डॉक्टर करणी सिंह स्टेडियम में चल रहे राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव में गुरुवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी शामिल होंगी। केंद्रीय मंत्री शाम साढ़े पाँच बजे से सांस्कृतिक आयोजन को देखेंगी। महोत्सव में शाम साढ़े छह बजे वन श्री राव का दल नारी शक्ति आधारित नृत्य प्रस्तुति देगा। इसके बाद शाम साढ़े सात बजे सौरभ संस्कृति के रंग बिखेरेंगे और साढ़े आठ बजे लोक गायिका मैथिली ठाकुर अपनी प्रस्तुति देंगी। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े स्टूडेंट्स ने कोटा यूनिवर्सिटी तक सिटी बस चलाने की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। स्टूडेंट्स ने नगर निगम कार्यालय पहुंचकर नारेबाजी की, फिर आयुक्त के चैम्बर के बाहर धरना दिया। पंद्रह दिन से सिटी बस कोटा यूनिवर्सिटी तक चलाने के आश्वासन देने के बाद स्टूडेंट्स ने धरना खत्म किया। कोटा यूनिवर्सिटी में अध्यक्ष रोहिताश मीणा ने कहा कि कोटा यूनिवर्सिटी तक आने जाने के लिए कोई भी सिटी बस नहीं चलती है, जिस कारण स्टूडेंट्स को निजी वाहनों से यूनिवर्सिटी तक आना जाना पड़ता है। शिक्षा विभाग में नए सेशन से पहले ट्रांसफर का एक और दौर आएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सरकार में सबसे ज्यादा ट्रांसफर इस बार होंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि ग्रेड थर्ड के टीचर ट्रांसफर भी इस बार हो सकते हैं। शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला विधानसभा में इसका संकेत दे चुके हैं। राज्य भर में करीब एक lakh grade third teachers transfer के लिए कतार में खड़े हैं। विधानसभा में बजट के अनुदान मांगों पर अपनी बात कहते हुए कल्ला ने कहा कि ग्रेड थर्ड टीचर्स की ट्रांसफर पॉलिसी तैयार की गई है। ये पॉलिसी जल्द ही सभी के सामने होगी। राजस्थान में बढ़ रहे गैंगवार को देखते हुए अब सरकार सख्ती करने के मूड में है। इन बड़े अपराधियों से निपटने के लिए सरकार महाराष्ट्र के मकोका की तर्ज पर कड़ा कानून ला रही है। इसी कानून की तर्ज पर राजस्थान में क्राइम फैलाने वाले बड़े बदमाशों पर Rajasthan control of organised crime लाया जा रहा है। बुधवार को सीएम अशोक गहलोत की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में Rajasthan control of organised crime bill 2023 को मंजूरी दे दी है। ये बिल इसी विधानसभा सत्र में लाया जाएगा। अगले सप्ताह इसे सदन में बहस के बाद पारित करवाया जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।